साथियों, मायावती जी चुनाव क्यों हारी, आज का सबसे खास विषय है। दरअसल दोस्तों, मैं पिछले कई वर्षों से वीडियो बना रहा हूं, लेकिन मैं कुछ महीनों से नोटिस कर रहा हूं कि लोग कमेंट कर रहे हैं, उस कमेंट का जवाब सबको मिलना चाहिए। और जो लोगों ने मुझसे पूछा है, आज मैं उसको बताने की कोशिश करूंगा। और साथियों, बहुत लोगों का ये आ, कहना भी है जो मैं आज बताने जा रहा हूं कि आखिर मायावती जी चुनाव 2012 से और आज तक क्यों हार रही हैं। इसके पीछे की बहुत बड़ी साजिश है। क्या मायावती जी बीजेपी से डर के चुनाव हार रही हैं, या फिर मायावती जी चुनाव जीतना ही नहीं चाहती? वजह क्या है? और क्या मायावती जी मुसलमानों को एक तरफा वोट दे देती हैं, इसकी वजह से चुनाव हार रही हैं? आज इस वीडियो में हर एक मुद्दे पर बातचीत करेंगे और आपको मैं बताने की कोशिश करूंगा। कुछ लोगों ने लिखा है उसके बारे में भी आपको बताऊंगा, क्योंकि जो लोगों ने लिखा वो शत प्रतिशत सही शायद लिखा है। क्योंकि जब चुनाव आप लगातार हार रही हैं तो पार्टी में संशोधन की बहुत ज़रूरतें हैं। और इस बार कितना संशोधन होना चाहिए बहुजन समाज पार्टी में, ये भी आप लोग बताएंगे। लेकिन कुछ सवालों के जवाब हैं जो मैं आपको देना चाहता हूं और कुछ सवाल आप लोगों से मैं फिर लेना चाहता हूं। तो इन तमाम गतिविधियों पर हम नज़र डालेंगे और बताएंगे ये बात कि बहुजन समाज पार्टी की असल वजह क्या है, चुनाव क्यों हारती है और क्यों नहीं चुनाव 2007 और 2012 के बीच में जिस तरह से एक्टिव थी उस तरह से एक्टिव अब नज़र आ रही हैं। तो ये बड़ी खबर है और इसे हमें इत्मीनान से सुनना चाहिए। अगर आपके पास समय है तो ही इस वीडियो को देखें, अन्यथा आप स्किप करके अभी जा सकते हैं, क्योंकि वीडियो लंबी भी हो सकती है और समय भी लग सकता है। क्योंकि आज बहुजन समाज पार्टी का वो इतिहास हम जानेंगे जो शायद अभी तक किसी ने नहीं बताया होगा। तो इन तमाम खबरों पर बातचीत करेंगे। चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पराग और आप सभी का एक बार फिर बहुत स्वागत है। साथियों, बहुजन समाज पार्टी क्यों हारी है? क्या लोकसभा चुनाव हारने के बाद बहुजन समाज पार्टी को अभी होश नहीं आया था क्या? इस बार जो सात राज्यों में तेरह उपचुनाव हुए विधानसभा के, उन तेरह विधानसभा चुनावों में मायावती जी के एक भी खाते नहीं खुले हैं। हमें यहाँ पर बिल्कुल तारीफ नहीं करना है बसपा का, और ना ही बसपा के सपोर्टर तारीफ करें। अगर आप तारीफ करते हैं तो मायावती जी के कामों की तारीफ करें, ना कि मायावती जी के रणनीतियों की तारीफ करें। आप रणनीति अगर मायावती जी की अच्छी होती तो 2012 से और आज तक चुनाव हारती आई हैं, वो मजबूत होता। मैं कहता हूं वोट प्रतिशत ही बढ़ता।
अकेले चंद्रशेखर के आने की वजह से मायावती जी के ऊपर कोई असर नहीं पड़ा है। इसके पीछे की साजिश कुछ और है। चंद्रशेखर नगीना में चुनाव लड़ रहे हैं और चंद्रशेखर पूरे देश में चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, लेकिन पूरे देश की स्थिति ये है कि मायावती जी का वोट प्रतिशत डाउनफॉल में पहुंच चुका है। तो मायावती जी को सोचना होगा कि कांशीराम साहब ने कहां पर पार्टी को खड़ा किया था और आज हम कहां पर पार्टी को ले जा रही हूं। दरअसल दोस्तों, आज जो अंधभक्त हैं वो मेरी कुटाई करने वाले हैं, लेकिन मैं किसी से डरता नहीं, क्योंकि मैं बहुजन समाज पार्टी का वो हितैषी हूं जो शायद कोई नहीं हो सकता। मैंने पिछले वीडियो में भी बताया हूं कि मैं उस व्यक्ति का सपोर्टर हूं जो व्यक्ति गरीब है, असहाय है, और आज के समय में मेरे हिसाब से बहुजन समाज पार्टी असहाय है। असहाय मतलब ये न इसके पास टीवी अखबार है, न इसके पास कोई आ, सोशल मीडिया है और न ही इसके पास कोई IT cell है जो इसकी खबरें चला सके और दिखा सके। मैं ऐसा बहुजन समाज का पहला व्यक्ति हूं जो फ्री में बहुजन समाज के लिए काम कर रहा हूं। बहुत से लोगों को आप लोगों ने देखा होगा, बात बहुजन समाज की करेंगे, बहुजन समाज पार्टी की करेंगे, दस बीस हजार सब्सक्राइबर बटोरेंगे, उसके बाद चंद लोगों के साथ चले जाएंगे। आज आप लोगों की सपोर्ट से तीस हजार सब्सक्राइबर होने वाले को है और मैं ये आपको बता रहा हूं ऑन कैमरे पर कि मैं कभी भी बहुजन समाज को छोड़कर किसी और के विचारधाराओं पर नहीं जाऊंगा। ये मैं लिख के आपको और कैमरे के सामने दे रहा हूं, बता रहा हूं। तो अब बात करते हैं आखिर बहुजन समाज पार्टी चुनाव क्यों हारी है। साथियों, हमने देखा बहुजन समाज पार्टी 2024 में मुसलमानों की जो संख्या थी वो तकरीबन 23 से 24 प्रत्याशी थे बहुजन समाज पार्टी में, और सभी को बराबर हकदारी दिया बहुजन समाज पार्टी ने। पूरे प्रदेश में हमने देखा है लगभग 25% मुसलमान हैं और 25% मुसलमानों को 25% टिकट दिया है बहुजन समाज पार्टी। लेकिन क्या मुसलमान चाहते हैं कि हम अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें और संसद में अपने लोगों की आवाज़ उठाएं? अगर ऐसा होता तो 25 सांसद आज बसपा के पूर्ण होते। साथियों, अब लोगों का यहाँ पर एक सवाल ये आएगा कि क्या मुसलमानों ने ही गद्दारी की और भी कास्ट को मायावती ने टिकट दिया था, तो उन लोगों ने भी चुनाव क्यों हारा? तो इसके पीछे की जो मैं थ्योरी है वो आपको बता रहा हूं। दरअसल दोस्तों, मायावती जी चुनाव कांशीराम साहब के बताए हुए रास्ते पर शायद अब नहीं चल पा रही हैं और ना ही रणनीति बना पा रही हैं और ना ही चुनाव कर पा रही हैं।
क्यों? क्योंकि लोगों ने जो कहा है पहले आप उसको मैं आपको सुनाता हूं। ये विकास कुमार जी हैं, इन्होंने लिखा कि मंगलौर की जो उपचुनाव सीट थी उसको हारने के बाद ये साबित हो चुका है, बाप अगर विधायक हो तो ये जरूरी नहीं है कि बेटा भी विधायक वहां से हो सकता है। दरअसल मंगलौर ऐसी सीट है जहां बहुजन समाज पार्टी चार चार बार विधायक बना चुकी है। ये विधायक वहां के मौजूदा थे, लेकिन उनकी अकालीय मौत होने के बाद उनके बेटे को बहुजन समाज पार्टी ने टिकट देकर चुनाव लड़ाया, उनका बेटा चुनाव हार जाता है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि अगर बाप विधायक है तो बेटा भी विधायक हो सकता है। आपको बता दें, मंगलौर उपचुनाव हार से फिर ये तय हो गया है कि लोकसभा चुनाव 2024 का सीधा प्रभाव मुस्लिम पर पड़ गया है, जिससे जहां वो पहले 90 परसेंट तक उत्तर प्रदेश में सपा के साथ थे, अब वही निन्यानवे परसेंट सपा और कांग्रेस के साथ खड़े हैं। यहां तक कि उत्तर प्रदेश की नहीं बल्कि उत्तराखंड में भी बसपा 2027 में यह सोचकर अपना समय खराब ना करे कि मुस्लिम उसे वोट करेगा। मुस्लिम जहां कुछ सीट पर जहां मुस्लिम प्रत्याशी बसपा का होता था उसे दे देता था, मगर 2027 का चुनाव वो भी नहीं देगा। बसपा को जब अति पिछड़े पिछड़े जो कि एससी में भी दंदनीय या एससी की तरह ही हैं, उन्हें पुनः जोड़ने में समय लगाना चाहिए। और यह जातियां पहले बसपा के साथ ही जुड़ी रही है, जो हजारों जातियों में होकर भी 25 परसेंट तक वोट रखती है। लेकिन उससे पहले अपने अस्तित्व को बनाकर रखना है, जो केवल गठबंधन से ही संभव है। साथियों, मैं आप लोगों से हाथ जोड़ के एक छोटी सी रिक्वेस्ट कर रहा हूं, प्लीज़ इस बात को आप गौर से सुनिएगा। साथियों, मैं आप लोगों से यह कहना चाहता हूं, बहुत ही नरम दिल से कहना चाह रहा हूं कि मैं इस समय थोड़ा आर्थिक तौर से गुजर रहा हूं। आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एक रुपये से जितना भी आप लोग डोनेशन करना चाहें तो इस नंबर पर कर सकते हैं। प्लीज़ बुरा मत मानिएगा, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं, विनती कर रहा हूं। मैं आपके पैसे के पाई पाई का हिसाब दूंगा कि मैंने पैसा आपका कहाँ इन्वेस्ट किया है। तो साथियों, पहली बार बहुजन समाज पार्टी को गठबंधन करना होगा। मैं मानता हूं काशीराम साहब ने कहा था, मैं किसी के पास गठबंधन करने नहीं जाता, लोग मेरे पास आते हैं। तो दोस्तों, इस समय थोड़ा स्थिति दूसरी दिशा में बह रही है, तो हमें एक गठबंधन बनाना होगा। जिस तरह से हरियाणा में आपने गठबंधन किया है, उस तरह यूपी में एक बड़ा गठबंधन करना होगा और करने की ज़रूरत भी है। और हमें अति पिछड़े, पिछड़े और एससी समुदाय के ऊपर राजनीति विशेष करनी होगी।
मुसलमानों को आप लोगों ने देख ही लिया कि कई बार बसपा ने उन्हें बराबर भागीदारी दी, लेकिन उनके समाज के लोगों ने लगातार बहुजन समाज पार्टी को निराश करते नजर आए हैं। मैं मुसलमानों की गलती यहाँ पर कतई नहीं दूंगा, इसमें गलती सिर्फ और सिर्फ बहुजन समाज पार्टी के पदाधिकारी की है कि वो सही से अपने समाज और मुस्लिम समाज के लोगों को देख नहीं सके। और आखिर मुस्लिम समाज क्यों भटक गया, उन्हें समझाना चाहिए था। हम लोगों का जो काम है कि बहुजन समाज पार्टी की नीतियाँ कितनी अच्छी है उसको बता दें, दलित पिछड़े आदिवासी की कोई भी पार्टी की नीतियाँ कितनी अच्छी है उसको हम बता दें, लेकिन हम उसकी जो रणनीति है वो हम नहीं बता सकते किसी को, और ना ही हम बताएंगे, क्योंकि हम एक पार्टी को लेकर नहीं चल सकते हैं। हमारे लिए सभी पार्टियां सही है जो इस देश में चुनाव लड़ रही है, अगर बाबा साहेब के विचारों को मानती है तो, अन्यथा हम किसी पार्टी को भी नहीं मानेंगे। अगर मेरी बातों से आप लोग सहमत हैं तो प्लीज़ मेरा सपोर्ट कीजिएगा, अन्यथा सपोर्ट तो सारी दुनिया कर रही है और सारे बहुत सारे लोग चैनल बनाए हुए हैं जो चुनाव के दौर में मैंने देखा है बहुजन समाज पार्टी का साथ छोड़कर किसी और खेमे में खड़े थे और जब चुनाव ख़त्म हुआ फिर बहुजन समाज पार्टी पर आकर शुरू हो गए। चंदा लेना होता है तब बहुजन समाज पार्टी की बात करते हैं, अगर मोटी रकम लेनी होती है तो वो किसी और पार्टी की बात करते हैं, मैं नाम नहीं लूँगा। और जब चंदा, छोटा मोटा चंदा सौ दो सौ हज़ार पाँच सौ का चंदा लेना होता है पर यूजर से, तब वो बहुजन समाज बाबा साहेब कांशीराम साहब की बात करते हैं। मतलब ऐसे कह सकते हैं कि सीजन वाइज पत्रकार है वो। हम लोगों को चंदा मिले या यूट्यूब से कमाई हो या ना हो, लेकिन हमारे अंदर बाबा साहेब का खून दौड़ रहा है। हम लोग उस बिरादरी से हैं जिस बिरादरी को हमेशा पढ़ने से रोका गया है, तो हम लोग हमेशा यही चाहेंगे कि मजबूती हमारी बनी रहे। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। जय भीम, नमो बुद्धाय।